अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे Qeema karahi, भुना हुआ कीमा देसी स्टाइल में। तो बहुत ही मज़े की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाफ़ कप ऑयल लेंगे हम लोग और दो मीडियम साइज़ के प्याज कट करके डालेंगे और इन्हें करेंगे लाइट पिंक कलर। और इसके साथ ही बताते हैं कि नेक्स्ट क्या करना है। और यहाँ पे ले लेते हैं थोड़े गरम मसाले ताकि फ्लेवर मज़े का आए। तो उसके लिए मुझे क्या-क्या चाहिए, एक दालचीनी की स्टिक है, तीन बड़ी इलायची, दो दो बड़ी इलायची, तीन छोटी इलायची, एक बादियान का फूल है, आठ से दस काली मिर्च, सात से आठ लौंग हैं और एक जावित्री और दो तेज़पात के पत्ते। ये प्याज में ऐड करेंगे और एक से दो सेकंड भुनेंगे हम। और अब यहाँ पे मैंने लिया है एक किलो बीफ का कीमा और ये बिल्कुल बारीक जो है मशीन से निकला हुआ है। आपकी अपनी चॉइस है, आप घर में चॉपर में ला के कर सकते हैं। और इसको जो है भुनाई करेंगे। इसके दो रीज़न हैं, गरम मसाले की जो चीज़ें हैं वो प्याज के साथ इतना अच्छा टेक्सचर देंगी, इतना अच्छा अरोमा आएगा इस कीमे में और बहुत ज़बरदस्ती खुशबू इसमें जो है वो अच्छे से ऑब्ज़र्व हो जाएगी। तो इसकी करेंगे अच्छे से भुनाई कीमे की। और यहाँ पे जैसे ही इसका कलर चेंज होगा तो ये कीमा पानी छोड़ेगा, तो इसको थोड़ी देर के लिए कवर कर लेंगे और काफ़ी हद तक कीमा हमारा गल भी जाएगा। और इसकी भुनाई बहुत ज़रूरी अमल है। इसकी पूरी जो पकवाई है ये देखें, यहाँ पे मैंने कवर किया है और तीन से चार सेकंड हो चुके हैं और देखें ज़रा कितना पानी इस कीमे ने छोड़ दिया है। हमें सारा पानी खुश्क करना है और इसकी भुनाई करनी है ज़बरदस्त। तो अभी इसका पानी ड्राई होने का इंतज़ार करते हैं। और साथ ही रिक्वेस्ट है जनाब, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोज़ अच्छी लगती हैं तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। यहाँ पे देखें जी पानी फुल ड्राई हो चुका है और घी छोड़ दिया है। देखें बिल्कुल ऑयल जो है वो कीमे ने छोड़ दिया है, ये साइन है। और यहाँ पे मैंने ले लिया है अदरक लहसुन का पेस्ट और हरी मिर्च का, सिलबट्टे पे पिसी हुई है और साथ में दो टमाटर बड़े वाले कट करके डाले हैं। कुछ स्पाइसेस है मेरे पास, काली मिर्च और सफ़ेद मिर्च हाफ हाफ टी स्पून, ज़ीरा और लाल मिर्च, ज़ीरा वन टीस्पून है और सॉल्ट और लाल मिर्च हाफ हाफ टी स्पून और हल्दी हाफ़ टी स्पून और हाफ़ टी स्पून चाट मसाला। ये सारे मसालों के साथ, अदरक लहसुन के साथ, हरी मिर्च के साथ इसकी करेंगे भुनाई और मिक्सिंग। ज़बरदस्ती भुनाई आपने दिल से करनी है और इसके कीमे का जो टेक्सचर होगा लाजवाब। अभी देखिए कितने कलरफुल सी सब्ज़ियाँ और कीमा ज़बरदस्त तरीके से भुनाई हो रही है। और जब तक ये अच्छे से ऑयल छोड़ ना दे, नेक्स्ट जो है इसका कोई भी प्रोसेस नहीं करेंगे, ठीक है। एक से दो सेकंड के लिए मैं इसको करती हूँ अच्छे से भुनाई और फिर बताते हैं कि नेक्स्ट आप इसके साथ जो है नेक्स्ट अब क्या इसमें शामिल करेंगे। भुनाई का अमल बहुत ही कीमती है। ये देखें ऑयल जो है वो छोड़ दिया है। ये साइन है कि मसाले जो हैं वो हमारे भुन चुके हैं। हर चीज़ को भुनेंगे और फिर ही इसका असल टेस्ट आएगा। एक प्याली दही फेंट के मैंने ऐड किया है और इस दही को हम लोग भुनाई करेंगे, इसका सारा पानी इसमें जो है वो खुश्क करेंगे और फिर इसमें नेक्स्ट करेंगे। मैंने बहुत सारी देखा है घरों में कि दही के साथ ही जो है उसकी भुनाई भी नहीं होती और साथ में ही उसमें पानी डाल दिया जाता है उसके गलने के लिए। तो वो इतना मतलब सालन ख़राब हो जाता है कि उसमें वो दही की फुटियाँ सी बन जाती हैं और वो टेक्सचर नहीं आता, वो लुक नहीं आती। तो इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखना है आपने कि दही जब तक अच्छे से खुश्क ना हो जाए, भुनाई ना हो जाए, ऑयल ना छोड़े, आपकी कढ़ाई है, आपका मतलब चिकन बना रहे हैं आप, कीमा बना रहे हैं, कोई भी चीज़ हो, जब आप दही ऐड करें तो उसकी भुनाई जो है वो अच्छे से करें। ये लाजमी टिप है और जब तक ये कीमा जो है वो ऑयल छोड़ ना दे, हम इसमें नेक्स्ट कोई चीज़ ऐड नहीं करेंगे, ठीक है? और यहाँ पे भी भुनाई इसकी जो है वो अच्छे तरीके से आपने करनी है। हर चीज़ को हम लोग टाइम देंगे, सब्ज़ी को, स्पाइसेस को, दही को, जब तक वो अच्छे से ऑब्ज़र्व ना हो जाए नेक्स्ट प्रोसेस हम नहीं करेंगे। और आप ये कीमे का जो है वो एक एक बाइट लाजवाब और बहुत ही मज़े का शानदार टेस्ट के साथ आप ट्राई कीजिएगा। और इसी तरीके से स्टेप बाय स्टेप आपने बनाना है और यकीन करें बहुत ही मज़े का ये कीमा तैयार होता है, लाजवाब रेसिपी है। तो इसके ये देखें भुनाई हो चुकी है और ऑयल ऊपर आता जा रहा है। ये साइन है कि जो दही हमने डाला था उसका पानी खुश्क हो चुका है और भुनाई का अमल अच्छे से हो रहा है। काफ़ी हद तक हमारा कीमा जो है वो गल चुका है। अब देखें टोटल जो भुनाई है वो नज़र आना शुरू हो गई है। अब हम डालेंगे एक कप पानी, ज़्यादा नहीं, एक कप पानी काफ़ी है इसके लिए। और इसको दम लगा देंगे आठ से दस मिनट के लिए ताकि ये अच्छे से गल जाए। इसको आठ से दस मिनट के लिए दम लगाते हैं और ये देखें आठ से दस मिनट हो चुके हैं और पानी खुश्क हो गया है। अब इसकी करते हैं फिर मज़ीद भुनाई थोड़ी सी और एक दो सेकंड का दम और लगाएंगे। ये देखें जी बिल्कुल ड्राई हो गया, ऑयल आ गया। और ये मैजिक वाली चीज़ है जी क्रीम। आप घर की मलाई यूज़ कर सकते हैं या पैकेट में क्रीम अवेलेबल है इजीली, वो आप डाल लें। इससे इसका क्रीमी फ्लेवर आएगा और इसका कलर और इसका टेस्ट तीन गुना बढ़ जाएगा। तो आपने ये क्रीम डाल के लो फ्लेम पे आठ से दस मिनट जो है इस कीमे को अच्छे से पकने देना है। इस पर आग तेज़ नहीं चाहिए, इसकी बहुत जल्दी नहीं आपने करनी। क्रीम डाल के लो फ्लेम पे आपने आठ से दस मिनट हम इसे कवर करके छोड़ देंगे और आप देखिएगा सारा ऑयल इसके ऊपर आ जाएगा और इतना ज़बरदस्त इसका कलर हो जाएगा। अब ये देखें थोड़ा थोड़ा ऑयल ऊपर आ रहा है, बहुत ज़बरदस्त इसका टेक्सचर और क्रीमी फॉर्म में ये जो है वो कीमा रेडी होगा, बहुत ही मज़े का। तो यहाँ पे इसको करते हैं थोड़ी देर के लिए कवर और नेक्स्ट बताते हैं कि इसमें अब लास्ट जो चीज़ें हैं वो क्या जाएगी और इसको आपको सर्व करके बताते हैं। ऑलमोस्ट जो है कीमा डन हो चुका है जी। इसको बस थोड़ा सा कवर अप करेंगे और थोड़ी देर के लिए इसको छोड़ेंगे। ये देखें ज़बरदस्त सा जो है ऑयल ऊपर आता जा रहा है और इसकी भुनाई जो है वो होती जा रही है बिल्कुल लो फ्लेम पे। और यहाँ पे जनाब इसको कवर करते हैं आठ से दस मिनट के लिए। ये देखें लो फ्लेम पे सारा ऑयल ऊपर आ जाएगा और इसकी फ़ाइनल लुक मैं आपको दिखाती हूँ। ये लें जी, बिल्कुल फ़ाइनल तैयार है हमारा। और इसमें हम लोग ऐड करेंगे चार से पाँच हरी मिर्च कट करके, क्योंकि लास्ट पे जो इसका टेस्ट आएगा, शुरू में तो डाली डालनी है हमने दस से बारह। अब देखें ये कीमे का आप टेक्सचर चेक करें, इसमें कोई भी किसी किस्म का पानी कोई भी चीज़ नहीं है। ज़बरदस्त सा हमारा कीमा रेडी हो गया है और इसको सर्व करते हैं। और इसको देखें ज़रा आप, एक एक बाइट इसका बहुत ही शानदार। तो इसको आप जो है नान के साथ सर्व कर सकते हैं। और ये देखें कितना कलरफुल और कितना मज़े का जो है वो बन के तैयार हुआ है। ज़रूर ट्राई करें और स्टेप बाय स्टेप इसको फॉलो करें, बहुत ही लुत्फ़अंदोज़ होंगे। बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी। यहाँ पे जनाब एक लेमन लिया है मैंने, इसकी खूबसूरती के लिए हम लोग लगा देंगे। और एक से दो हरी मिर्च काट ली है और थोड़ा सा हरा धनिया काट लिया है, तो इसको ऊपर से गार्निश करेंगे और बहुत ही मज़े का जो है वो कीमा आप इंजॉय करें। और यहाँ पे आपको इसको जो है फ़ाइनल में सलाद, रायता, ज़ीरे का रायता आप इसके साथ ट्राई कर लें, बहुत ही मज़े का लगता है। सिंपल दही लें और थोड़ी सी काली मिर्च, नमक और ज़ीरा डाल के सर्व करें। टमाटर और प्याज का सैलड और साथ में नान, बहुत ही ज़बरदस्त डिश। दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं बहुत ही मज़े की नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।